पूरा देश बारत की वीर सेना और भारत की सरकार के साथ खड़ा है तो सरकार क्यों बैठी हुई है नमस्कार सात्यों सबसे पहले तो मैं भारत मा के 20 सपूत जिनोंने भारत माता की रक्षा के लिए अपने प्राणों तक की आहूती दे दी उन सभी सपूतों को सलाम करता हूँ साथ यो आज मैं तीन मुद्दों पर बात करना चाहता हूँ मेरा पहला मुद्दा ये है कि मैं पिछले दो दिनों से बाजपा के नेताओं को टीवी पर बार बार 1962 का जिक्र करते सुन रहा हूँ मैं उन सभी नेताओं से पूछना चाहता हूँ कि 1962 में मात्र 15 साल हुए थे देश को आजाद हुए इसके बावजूद भी हमारी सेनाओं ने जंग लड़ी थी गुटने नहीं टेके थे मेजर सेतान सिंग जो मारवाड के लाल है उन्होंने अपने प्राणों की आहुती दे दी थी पर भाग के नहीं आये थे आप बार बार 1962 का जब जिक्र करते हैं तो शहीदों के परिवार जो है उनको अपमानित करने का क्यों प्रयास कर रहे हैं और 1962 के मात्र 5 साल बाद 1967 भी आया था जब भारत की वीर सेना ने चीन के अंदर गुसके साड़े 300 से जादा चीनी सैनिकों को मार कर अपना बदला लिया था मेरा दूसरा मुद्ध ये है कि क्यों बार बार सरकार मुद्धों को भटका कर अपनी नाकामी को छुपाने का प्रयास कर रही है क्यों प्रधान मंत्री जी और रक्षा मंत्री जी बाहरा के ये नहीं बताते हैं कि ये बीस सैनिकों की ने जो शाहदत दी वो किन परिस्तितियों में शाहदत हुई भारत माता के कितने वीर सपूत और कितने अधिकारी आज लापता है ये क्यों नहीं बताया जाता है हमको कितने वीर सपूत गंबीर रूप से घायल है इसके बारे में क्यों विवरन नहीं दिया जाता भारत की सरकार के द्वारा और मेरा तीसरा मुद्दा यह है कि जब आज पूरा देश भारत की वीर सेना और भारत की सरकार के साथ खड़ा है तो सरकार क्यों बैठी हुई है भारत के बरदान मंत्री जी और रक्षा मंत्री जी देश को विश्वास में क्यों नहीं लेते क्यों हमें सिमाओं की हाकिकत नहीं बताते मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि भारत का हर बेटा भारत का हर नागरिक एक इंच भी भूमी भारत माता की किसी भी विदेशी देश को देने को तयार नहीं है और अंत में यही कहना चाहूँगा कि सवाल पूछने से देश भक्ती कम नहीं होती बलकि मैं तो यह कहता हूँ सही सवाल पूछ कर सरकार को चेताना ही सच्ची देश भक्ती है जैहिन